नमस्कार दोस्तों, कल Neeraj Chopra के द्वारा जो कारनामा किया गया, I am sure कि जो पूरा देश है उनके बारे में और जानना चाहता होगा। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जो Neeraj Chopra की जर्नी है वो किस प्रकार से रही है। डेफिनेटली कोई भी जो चैंपियन है वो एक दिन या एक साल या दो साल में नहीं बनता, बहुत लंबा समय लगता है और स्पेशली ओलंपिक्स के अंदर गोल्ड जीतना ये कोई आसान बात नहीं है। तो चलिए Neeraj Chopra के बारे में आज उनकी पूरी जर्नी को समझने की कोशिश करेंगे, काफी कुछ जानने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप StudyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं तो simply you have to click the join button और यहां पर आप बहुत कम दाम पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि हम सबको पता है कि बहुत वर्षों से जो भारत है वो ट्रैक एंड फील्ड के अंदर ओलंपिक मेडल जीतने की कोशिश कर रहा था। आपको याद होगा कि रोम ओलंपिक्स के अंदर मिल्खा सिंह बहुत बहुत जरा सा सेकंड के अंदर आप कह सकते हो कि फोर्थ स्पॉट पर रहे थे और यहां पर वो मेडल से चूक गए थे। उसके बाद इनफैक्ट आपको पता होगा लॉस एंजलिस में पीटी उषा भी बहुत कुछ मिली सेकंड से यहां पर रह गई थी, जिसकी वजह से मेडल से हम रह गए। तो, तो ट्रैक एंड फील्ड के अंदर ओलंपिक्स में आज तक कोई भी हमें पदक नहीं मिला था और जब पदक मिला है यहां पर ट्रैक एंड फील्ड में, वो Neeraj Chopra ने यहां पर दिलाया और हिस्ट्री बना दी है, क्योंकि ये सिर्फ मेडल नहीं है, ये यहां पर हम गोल्ड जीत कर आए हैं। और गोल्ड की भी अगर आप बात करिए इंडिविजुअल मेडल के अंदर, तो सिर्फ यहां पर अभिनव बिंद्रा शूटिंग के अंदर वो जीते थे 2008 में और फाइनली जाकर अब यहां पर हमें गोल्ड प्राप्त हुआ है। तो इनके बारे में जो भी कुछ था कल हमने डिस्कस कर लिया था, जेवलिन थ्रो या फिर जो भी है, अगर आप चाहो तो इस पूरे वीडियो को देख लेना, उसमें हमने नियम कानून सब कुछ चीजें चर्चा की थी। लेकिन यहां पर अब हम देखेंगे who is Neeraj Chopra. 1997 में इनका जन्म होता है और अभी के समय ये 23 इयर्स के हैं। बेसिकली ये बिलोंग करते हैं पानीपत से। पानीपत में अगर आप देखिए एक विलेज है खांद्रा, वहां से ये बिलोंग करते हैं और ये पहले इंडियन एथलीट थे जिन्होंने जो international association of athletics federation है उसके अंदर गोल्ड हासिल किया था। वर्ल्ड अंडर 20 एथलीट चैंपियनशिप जो हुआ था पोलैंड 2016 में, और वहां पर उन्होंने वर्ल्ड जूनियर रिकॉर्ड बनाया था। ये आप देख सकते हो इस तरह का पिक्चर जो है वो काफी ज्यादा चल रहा है। तो ये बेसिकली जो वर्ल्ड जूनियर रिकॉर्ड है वो Neeraj Chopra के नाम पर है। और आप देखिए यहां पर 86.48 मीटर का उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। इसके अलावा आप देख सकते हो कि ये पहले इंडियन एथलीट हैं जो कि जेवलिन थ्रो जो हुआ था अभी फाइनल, पहले इंडियन एथलीट है जिन्होंने क्वालिफाई किया था। आज तक किसी भी एथलीट ने, भारत के एथलीट ने फाइनल में क्वालिफाई नहीं किया था, लेकिन उन्होंने वन शॉट में ही यहां पर 86.65 मीटर मारकर इसको क्वालिफाई कर लिया था। तो ये तो कुछ हम रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं, लेकिन यहां पर जो Neeraj Chopra है वो किस प्रकार से अट्रैक्ट हुई, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि बचपन से ही कहीं ना कहीं आपको ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाता है, कुछ ऐसी चीजें मिल जाती हैं जिसकी वजह से आप अट्रैक्ट हो जाते हो। तो Neeraj Chopra के केस में ऐसा क्या था जिसकी वजह से वो जेवलिन थ्रो की तरफ अट्रैक्ट हो गए थे। जैसे कि मैं आपको बता रहा था, वो हरियाणा के एक छोटे से विलेज खांद्रा विलेज से बिलोंग करते हैं। तो 12 साल के जब वो थे तो बहुत ज्यादा ओवरवेट थे, काफी वेट था, वजन था। तो यहां पर फैमिली की तरफ से उनका एक पूरा ज्वाइंट फैमिली था 17 लोगों का, और फैमिली की तरफ से काफी प्रेशर था कि वो अपने वेट को लूज करें। और उन स्पेशली उनके जो पिताजी हैं सतीश कुमार चोपड़ा, वो चाहते थे कि यहां पर जो बच्चा है, जो Neeraj Chopra है, उसको डिसिप्लिन सिखाया जाए, वो यहाँ पर अपना वेट कम करे। तो काफी ज्यादा टसल के बाद यहाँ पर जो Neeraj Chopra है वो एग्री हो गया और वो कहा कि ठीक है, वो अपना वेट रिड्यूस करेगा और उसके लिए उसको दौड़ना पड़ेगा। तो जो दौड़ने की प्रैक्टिस है वो यहाँ पर Neeraj Chopra ने स्टार्ट कर दिया। इसके लिए उनके जो अंकल हैं वो बेसिकली उनको पानीपत ले जाते थे। एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो Neeraj Chopra की अगर आप ट्रेनिंग देखोगे तो तीन जगह आपको ध्यान रखना है। एक तो सबसे पहले यहां पर पानीपत में होता है, उसके अलावा यहां पर पंचकुला, फिर उसके बाद पानीपत, सॉरी पटियाला, पंजाब के अंदर जो पटियाला है वहां पर होता है। तो तीन, तीन आपको स्टेजेस में देखने को मिलेगा। अभी तो ये स्वीडन के अंदर यहां पर पूरी ट्रेनिंग ले रहे हैं, लेकिन यहां पर सबसे पहले आप कह सकते हो जो ट्रेनिंग है वो शिवाजी स्टेडियम पानीपत के अंदर, जो कि उनके विलेज से करीब पंद्रह किलोमीटर दूर था, वहां पर उसके अंकल ले जाते थे और वहां पर ग्राउंड पर वो काफी चक्कर लगा रहा, लगाते थे। लेकिन जैसा कि हर बच्चे के साथ होता है और स्पेशली स्टार्टिंग में जब भी आप कोई एक्सरसाइज करने जाते हो, कुछ भी करते हो, तो यहां पर आप इंटरेस्ट नहीं होते हो। स्पेशली रनिंग के अंदर आपको सिंपली दौड़ना है, वहां पर वेट लूज करना है, तो आप उतना ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते हो। तो उसी फील्ड के अंदर उन्होंने बताया था अपने इंटरव्यू में कि बहुत सारे गेम्स यहां पर हुआ करते थे और उसमें से एक जेवलिन थ्रो भी हुआ करता था, जो कि उनके सीनियर्स हैं वो फेंका करते थे। जो जेवलिन थ्रो है भाला जैसा, वो यहां पर फेंका जाता था और उसको देखकर कहीं ना कहीं वो वहां पर अट्रैक्ट हो गए। तो उनका जो मन है वो कभी भी रनिंग के अंदर नहीं देखने को मिला, वो बेसिकली जो जेवलिन थ्रो है वहां पर काफी ज्यादा अट्रैक्ट होते गए। और उसके बाद तो क्या है, ये सब कुछ हिस्ट्री हो गया है और आज के डेट में आगे आने वाले समय में जो, जो स्कूल टेक्स्ट बुक है वहां पर उनका नाम अब देखने को मिलेगा। तो बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं तो वहां पर जब वो अट्रैक्ट हो रहे थे तो स्पेशली उनके एक सीनियर हैं जिनको उन्होंने नाम लिया था जयवीर चौधरी, उनके द्वारा काफी मदद की गई 2011 में। वो बेसिकली आप कह सकते हो कि जेवलिन थ्रो के अंदर अपना प्रैक्टिस स्टार्ट कर दिए और कुछ महीनों के बाद ही आप कह सकते हो कि यहां पर उनको एक बेटर फैसिलिटीज में डाला गया। जैसे ही यहां पर मैं सुन रहा था उनके इंटरव्यू वगैरह को, तो उन्होंने, अ, ये बताया गया कि जो भी कोई स्टार्टर होता है, जो बच्चा होता है, अगर कोई फेंक रहा होता है जेवलिन थ्रो, तो यूजुअली वो 20 मीटर से ज्यादा नहीं जाता। लेकिन Neeraj Chopra अपने स्टार्टिंग के फेज में ही उन्होंने 25 मीटर, 26 मीटर इस तरह का लंबी दूरी का यहां पर जेवलिन थ्रो फेंकना स्टार्ट कर दिया था। तो इसको देखकर काफी लोग कहने लगे कि तुम्हें जेवलिन थ्रो करना चाहिए, तुम्हारे अंदर यहां पर टैलेंट देखने को मिल रहा है। और इसी की वजह से यहां पर बेटर फैसिलिटीज चाहिए थी। तो कुछ महीने के बाद ही अगर आप देखोगे तो बेटर फैसिलिटीज के लिए वो यहां पर पानीपत से शिफ्ट हो गए पंचकुला में। ताऊ देवीलाल जो स्टेडियम है पंचकुला में, वो वहां पर शिफ्ट हो गए, वहां पर अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी। 2012 एंड आते आते वो आप कह सकते हो कि अंडर 16 नेशनल चैंपियन बन गए थे। तो ये 2012 तक की उनकी जर्नी थी जब वो पूरी तरह से अट्रैक्ट हो गए, अपनी सीरियस तौर पर आप कह सकते हो कि उन्होंने अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी। लेकिन देखिए इंडियन फैमिलीज में आप देखोगे तो यहां पर स्पोर्ट्स की तरफ आप पूरी तरह से झुक नहीं सकते हो, क्योंकि बहुत सारे और फैक्टर्स होते हैं, स्पेशली आपका फाइनेंशियल कंडीशंस वगैरह कैसा है। तो Neeraj Chopra के केस में भी यहां पर जो फाइनेंशियल इश्यूज थे वो देखने को मिलता था, क्योंकि अगर आपको सीरियस ट्रेनिंग लेनी है, अकोमोडेशन चाहिए, बेटर इक्विपमेंट चाहिए। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, जो रॉड लाइक ये आप स्ट्रक्चर देखते हो ना, जो भाला जैसा होता है, जो जेवलिन थ्रो करते हैं, ये इंटरनेशनल लेवल वाला जो आता है बेटर क्वालिटी का, वो एक लाख से भी ज्यादा का आता है। तो बेटर इक्विपमेंट चाहिए, किट चाहिए, डाइट चाहिए उसके लिए अच्छी वाली, और यहाँ पर पैसा खर्च करना होगा। और ये सारी चीजें आप, आप, आप करना चाहते हो ताकि आप नेक्स्ट लेवल पर पहुंच सको। तो ये ज्वाइंट फैमिली के लिए बहुत ज्यादा टफ डिसीजन था जब उनके पास 10 एकड़ से कम जमीन थी, उस पूरे ज्वाइंट फैमिली की मैं बात कर रहा हूं। तो ये काफी टफ डिसीजन था कि पूरी तरह से Neeraj Chopra को जेवलिन थ्रो के अंदर धकेल दिया जाए, आगे फ्यूचर क्या होगा क्या नहीं होगा किसी को नहीं पता। बट फाइनली उन्होंने यहां पर उस, उस पड़ाव से आगे निकले और 2015-15 आते आते Chopra had joined the national camp, जो ओवरऑल नेशनल कैंप होता है उन्हों, उसमें उन्होंने यहां पर ज्वाइन कर लिया। और उस समय का अगर आप इंटरव्यू वगैरह देखोगे तो उस समय उन्होंने बोला था we are farmers, nobody in the family has a government job, हमारे पास कोई सरकारी नौकरी नहीं है, कोई सपोर्ट करने वाला ऐसा सच परमानेंट नहीं है, तो काफी ज्यादा डिफिकल्टी होती है। लेकिन उस समय आगे चलते चलते यहां पर उन्होंने कहा कि अब मुझे इंडियन आर्मी के अंदर 2017 में इंडियन आर्मी के अंदर जूनियर कमीशन ऑफिसर के पद पर रख दिया गया है, इसकी वजह से अब मैं अपने फैमिली को भी सपोर्ट कर पा रहा हूं, तो ये अब जाकर ठीक है। लेकिन वो जो पिछला समय था छह, पांच, छह साल का, वो काफी ज्यादा टफ था। अभी तो अगर आप देखोगे तो नायब सूबेदार जो है वो पद मिला हुआ है, और अब ओलंपिक जीतने के बाद तो डेफिनेटली उनका जो पद है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगा, और जब वो आएंगे तो I am sure कि जो इंडियन आर्मी है काफी दिल से उनका स्वागत करेगी और उनको यहां पर सम्मानित करेगी। तो देखिए यहां पर क्या हमने देखा कि 2015 आते आते वो अपनी जो ट्रेनिंग वगैरह है वो काफी सीरियस स्टार्ट कर दिए थे। लेकिन एक ब्रेक थ्रू होता है किसी भी एथलीट के समय में, जब वो एक पर्टिकुलर, अ, मुकाम हासिल कर लेता है, एक पर्टिकुलर पॉइंट हासिल कर देता है, तब उसको बिलीव होने लगता है कि वो आगे कुछ कर सकता है, ओलंपिक्स के अंदर भी कुछ ऐसा परफॉर्म कर सकता है। तो 2016 में अगर आप देखिए तो Neeraj Chopra को एक ब्रेक थ्रू मिला। कैसे? 2015 के एंड तक उन्होंने 80 मार्क को क्रॉस कर दिया था। जो, जो जेवलिन थ्रो करते हैं, जो, जो, जो आपका डिस्टेंस है, 80 मार्क को क्रॉस कर दिया था। और 2016 में गुवाहाटी के अंदर साउथ एशियन गेम्स हुए थे और वहां पर उन्होंने 82.23 मीटर जो है वो आपका फेंका था, और इसकी वजह से बताया जा रहा है कि एक प्रकार का ब्रेक थ्रू था। और कुछ ही महीनों के अंदर ऐसा बताया जाता है कि वो ऑस्ट्रेलियन कोच के अंदर, अभी तो वो नहीं है, लेकिन गैरी कैल्वर्ट, उनके अंदर ट्रेनिंग लेते लेते उन्होंने इतिहास बनाया था। मैंने अभी आपको दिखाया ना जस्ट जो वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप है, जहां पर उन्होंने 86.48 मीटर जो है जेवलिन थ्रो किया था, तो ये आपका वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था और ये यहां पर जो ऑस्ट्रेलियन कोच है उनके अंदर गाइडेंस में उन्होंने किया था। तो ये काफी बड़ी चीज थी। इनफैक्ट 2016 में भी वो बहुत ही कम सेंटीमीटर से रह गए थे। जो रियो ओलंपिक्स हुआ था ना, वहां पर भी जाने का एक सपना था आप कह सकते हो, लेकिन वो रह गया था। आ, उसके जस्ट कुछ दिन के बाद ही उन्होंने काफी अच्छा थ्रो किया था, लेकिन जो रियो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाइंग चाहिए होता है उससे थोड़ा सा सेंटीमीटर से वो बस रह गए थे, अदरवाइज वो रियो ओलंपिक्स में भी चले जाते। ये जो Tokyo Olympics है, ध्यान रखिएगा, ये पहला ओलंपिक्स है उनका और इसी में ही उन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है। तो सिर्फ अचीवमेंट अगर आप देखोगे तो ये बहुत ही ग्रेजुअली इंप्रूव हुए हैं। आप देखो आगे चलकर फिर क्या होता है कि यहां पर 2018 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था वहां पर उन्होंने गोल्ड जीता, एशियन गेम्स हुआ था वहां पर भी उन्होंने गोल्ड जीता।
एशियन चैंपियनशिप 2017 में वो टॉप फिनिश किए थे। 2018 में उनको अर्जुना अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। तो ये सारे फेजेस आपको देखने को मिलेंगे। और ऐसा नहीं है कि किसी भी एथलीट के जीवन में अगर आप देखोगे तो लो फेज भी आता है। लो फेज क्या था अगर मैं आपको बताऊं तो 2019 में, 2019 में उनको एक इंजरी हो गई थी, जिसकी वजह से उनको एक सर्जरी से गुजरना पड़ा था। इसको कहते हैं आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी। आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, इसमें क्या होता है, जो Neeraj Chopra का केस था, ये जो एल्बो है, ये जो आ, हाथ का ये जो बीच में देख रहे हो एल्बो है, यहां पर क्या किया जाता है, एक पेंसिल के साइज जितना बड़ा जो इंस्ट्रूमेंट है वो आपका इंसर्ट किया जाता है स्किन के अंदर और उसमें एक लेंस लगा रहता है और उसमें देखा जाता है कि जो एल्बो में जो आपका बोन्स वगैरह है वहां पर कहां पर तकलीफ है, क्या प्रॉब्लम है, फिर उसके हिसाब से जो डॉक्टर हैं वो उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो काफी एक मेजर इंजरी आप कह सकते हो हुआ था और काफी पेन हो रहा था। और स्पेशली आपको पता है कि जो जेवलिन थ्रो है वो हाथ से फेंकना है, तो जो राइट हैंड से वो फेंकते हैं, जेवलिन थ्रो करते हैं, उसी में ही ये पर्टिकुलर सर्जरी हुआ था। और इसी की वजह से आप कह सकते हो कि काफी ज्यादा डाउट हो रहा था कि अब आगे क्या होगा, क्या वो फर्दर उसी प्रकार से फेंक पाएंगे कि नहीं, खेल पाएंगे कि नहीं। और वो भी अपने इंटरव्यू में कह रहे थे कि जितने भी उस समय चैंपियनशिप हो रहे थे जो उन्होंने मिस कर दिया बिकॉज ऑफ दिस सर्जरी, तो उस समय देखने को मिल रहा था लोग जो है 84 मीटर 85 मीटर में गोल्ड जीत रहे हैं और वो कह रहे थे कि मैं तो ये आसानी से कर सकता हूं। तो उनको काफी तकलीफ हो रहा था कि मैं उसको अभी नहीं कर पा रहा हूं। लेकिन उसके बाद तो हमको पता है कि किस तरह से उन्होंने ट्रेनिंग लिया, मैं उसके बारे में भी आपको बताता हूं। करंट अगर आप ट्रेनिंग देखोगे, इस समय मैंने आपको बताया स्वीडन के अंदर उनका चल रहा है और करंट में उनके जो कोच हैं उनका नाम है डॉक्टर क्लॉस बैटोनिस। ये बेसिकली एक जर्मन बायो मैकेनिक्स एक्सपर्ट हैं, उनके अंडर में वो इस समय जो है आपका ट्रेनिंग ले रहे हैं। वो बेसिकली 2019 में चार्ज लिए थे और 2019 वही समय है जब यहाँ पर Neeraj Chopra जो है वो इंजरी हो, इंजर्ड हो गए थे और वो सर्जरी से गुजर रहे थे। तो उस समय यहाँ पर जो कोच हैं जर्मन, वो बने हुए थे लगातार Neeraj Chopra के साथ। और 2020 में भी आपको याद होगा कि कोविड नाइनटीन पैंडेमिक आ गया था और उसके बाद तो पूरा आपका लॉकडाउन वगैरह हो गया। तो एक तो इंजरी हुआ 2019 में, एक साल पूरा लग गया उनको उभरने में, उसमें बहुत प्रैक्टिस की ताकि हाथ में जो जो ताकत वगैरह है वो अच्छे से आ सके। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, यहां पर जेवलिन थ्रो में उनके द्वारा यह बताया गया था कि जो पैर का इस्तेमाल है 60% पैर का इस्तेमाल होता है और 40% जो अपर बॉडी है उसका इस्तेमाल होता है। जी हाँ, ऐसा उन्होंने खुद बोला था। वैसे तो हमने जेवलिन थ्रो में ज्यादातर लगता है कि हाथ से ही पूरा वो बल लगता है, लेकिन उन्होंने खुद बोला है कि पैर से करीब 60% का इस्तेमाल किया जाता है और, और 40% आपके अपर बॉडी का किया जाता है। तो 2019 में इंजर्ड होने के बाद, ठीक होने के बाद कोविड नाइनटीन आ गया। अब कोविड नाइनटीन की वजह से प्रॉब्लम ये हुआ कि वर्ल्ड के जो बेस्ट एथलीट हैं, जो थ्रोअर हैं, उनके साथ वो कॉम्पीट नहीं कर पाए क्योंकि यहाँ पर लॉकडाउन लगा था, कहीं पर भी चैंपियनशिप वगैरह नहीं हो पा रहा था। तो ये काफ़ी दिक्कत हुई थी, लेकिन ये एक अपॉर्चुनिटी भी था उनके लिए। काफ़ी समय था यहाँ पर जब वो अपनी कमियों को दूर कर सकते थे, हटा सकते थे और फाइनली ओलंपिक्स के अंदर परफॉर्म कर सकते थे। स्पेशली उनका एम था कि 90 मीटर का जो मार्क है वो वो यहाँ पर उसको अचीव कर लें। इनफैक्ट आपने कल भी देखा होगा कि जो आपका पूरा ओलंपिक्स के अंदर उनको पता था, जब आखिरी थ्रो करने जा रहे थे सिक्स वाला थ्रो, उनको पता था वो ऑलरेडी गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। अपने इंटरव्यू में उन्होंने यही बोला है कि मैं आखिरी थ्रो थ्रो भी बहुत अच्छे से करना चाहता था और मैं चाहता था कि जो 90 मीटर का मार्क है ये मैं क्रॉस कर सकूं। बहरहाल कोई बात नहीं, यहाँ पर उन्होंने गोल्ड जीता, एक बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर स्पेशली मैं कहना चाहूंगा कि ये जो कोच है ना, उनसे कुछ सवाल पूछा जा रहा था कि क्या आप Neeraj Chopra के टेक्निक में कुछ बदलाव किया आपने जिसकी वजह से वो और बेटर थ्रो कर पा रहे थे। तो उन्होंने कहा कि ये कहना गलत होगा कि मैंने टेक्निक को ही बदल दिया। हाँ, कुछ जो खामियां थी, कुछ कुछ जो शॉर्ट कमिंग्स कह सकते हैं, उसको हमने इंप्रूव करने की कोशिश की है। जैसे कि यहाँ पर जो जेवलिन का यूज है उसको आप कैसे आप इस्तेमाल करना है, ब्रॉड करना है, शॉर्ट में करना है, कैसे करना है, उसको हमने सुधारा थोड़ा सा। जो अननेसेसरी अटैक है उसको हमने नहीं करने दिया। स्पेशली यहाँ पर जो एयर असिस्टेंस होता है, क्योंकि जितना कम एयर असिस्टेंस होगा उतना दूर तक आपका जो जेवलिन है वो जाकर गिर सकता है। तो ये सारी जो छोटी छोटी चीजें हैं उसके ऊपर ध्यान दिया गया। और जो बेस्ट थ्रोअर होते हैं वो इस तरह की शॉर्ट कमिंग्स जो है वो अपने सामने नहीं लाते। तो कहीं ना कहीं Neeraj Chopra का को भी अगर चैंपियन बनना था तो ये सारी चीजों को दूर करना था और यही उन्होंने प्रैक्टिस में सब कुछ में यहां पर किया। और फाइनली अगर आप देख पाओगे जो उनके कोच हैं उनके द्वारा क्या बोला गया है Neeraj Chopra के बारे में, इससे आपको सब कुछ ओवरऑल कंक्लूजन में समझ में आ जाएगा। Neeraj can be the perfect role model, he is not jealous of others. उनको कोई भी जेलसी नहीं होती है कि वो दूसरा कैसा परफॉर्म कर रहा है, कहीं वो हमसे बेटर परफॉर्म कर रहा है, तो ऐसा कुछ नहीं था। ही इज एक्सट्रीमली ओपन. जब भी कोई उनसे मदद मांगने आता था वो कभी भी इनसिक्योर फील नहीं होते थे और काफी खुलकर उनको यहाँ पर मदद करने की कोशिश करते थे, कभी किसी को ना नहीं करते थे। He is also one of the best allrounder athletes, all round athletes, hardest working person है ऐसा बताया जाए। और कोई भी जो चैंपियन होता है उसको हार्ड वर्क तो करना ही होता है, नो मैटर आपके पास स्किल क्या है क्या चीज नहीं है। अगर आप हार्ड वर्क नहीं करोगे तो आपका कोई भी स्किल जो स्किल है, टैलेंट है, वो सब कुछ वेस्ट हो जाता है। तो कहीं ना कहीं हार्ड वर्क की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है और वही Neeraj Chopra ने यहाँ पर किया है। तो यही पूरी जर्नी थी, आप कह सकते हो, जो चैंपियन है जिन्होंने एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि आप कह सकते हो भारत को यहाँ पर दिलाई है। और बहुत लंबे समय से कई लोगों का सपना था ट्रैक एंड फील्ड के अंदर भारत को एक मेडल आया और वो भी गोल्ड में आया है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, देखिए यहाँ पर ट्रैक एंड फील्ड की मैं आपसे बात कर रहा था तो उसमें एक, एक आपका इवेंट होता है जिसको कहते हैं डीकैथलॉन। डीकैथलॉन आजकल तो लोग शॉप के नाम से जानते हैं, लेकिन डीकैथलॉन बेसिकली एक प्रकार का स्पोर्ट है। इसमें क्या है, दस अलग अलग प्रकार के यहाँ पर ट्रैक एंड फील्ड के इवेंट होते हैं। तो क्या आप बता सकते हो उनमें से कौन सा वो नहीं है? High jump, 1500 metre, discus throw, triple jump, मतलब कि ट्रैक एंड फील्ड के अंदर जो इवेंट्स होते हैं उसमें से 10 इवेंट आपका डीकैथलॉन में होता है। तो कौन सा इवेंट इसमें से नहीं है ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। प्लस अगर आप StudyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको ज्वाइन का बटन क्लिक करना है और वहां पर जाकर आप हमें सपोर्ट कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.